हालो फ्रेंज आप सभी का स्वागत है जितने छात्रों का कल 6 मार्च को पेपर है आप सभी को बताने वाले सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट प्रस्न अभी आप सभी को 132 बहुविकल भी प्रश्न कराएंगे यह सभी प्रश्न सिर्फ आप सरसरी निगाहों से देख लीजि यहां पर आप सभी को प्रश्न कराने से पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट बरता देते आप इसको जरूर देख लीजिए एक सेकेंड के लिए इसकी वीडियो को मत कीजिएगा 130 प्रश्न केवल देख लीजिए आपका एक भी प्रस्न इससे बाहर चला जाएगा तो आप कमेंट इदर बास में लिज़ सकते हैं इस फ्रेंजर की आप को यहां पर पहला देता है प्राथिमिक्च कलर और इत्यॉटिय कलर रहा कान सा है यहां पर प्ता देतिक प्राथिमिक रंगों के पार टोटल तीन सब्सक्राइब ऌतå इतने-टी रंगा आप तोटल कितने Aztean आप पहले प्रश्ण को यहीं याद कर लिए प्राथिमिक रंगों के सब्सक्राइब इ Bulgar तो कि सब्सक्राइब शुवी प्सक्राइब कि सब्सक्राइब ठीक है यानि कि नारंगी बैगनी और हरा ये तीनों रंग क्या है दिवती रंग के अंतरगत आते हैं इसके साथ में आपको क्या याद रख रहा है आप याद रखिए कि लाल को यदि पीला रंग में मिला दिया जाए तो आपको बनता है नारंगी रंग यानि कि आरेंज इसे आप याद रखिएगा ठीक है फिर इसके बाल में नीला रंग मिला दिया जाए तो आपको बैगनी रंग बनेगा देगे फ्रेंस मेरे पास इस इस इसलिए बस यहां पर लिखें आप रंग पर मत जाएगा कि यहां पर बैगनी नहीं है यहां रहे लगे कमेंट करने तो आप अपयार तो आपको पैपर मी देखने के लिए मिलेगा इसके अलाग कुछ और रंग बता देते हैं आपको जैसे आप यदि लाल में हरा मिलाते हैं लाल में हरा मिलाएंगे तो आपका पीला रंग मिलेगा यह भी आपके बोर्ड की एक्जम बहुत पूछता है और लाल रंग में यदि नीला रंग मिलाते हैं तो मैजन्टा मिलता है इसके लोग नीला में हरा कलर मिलाते हैं तो आपका स्यान रंग मिलता है ठीक है यह कलर भी आप साथ ने एक जगा बस लिख लिए एक बार लिखने से आपको याद हो जाएगा ठीक है अब दिखे पीला मैजंटा और स्यान इन तीनों रंगों का आप पसमें विलाएंगे तो आपका बनता है सफेद रंग ठीक है यह जितने भी आपको लाइन बता इन जितने भी एक कलर बता इनको एक जगा आप लिख लीजिए जरूर लिखिए ठीक है अब चलिए आपको सभी क्वेश्चन करा देते हैं बस आप को एक बर सरसरी निगाहों से देखते चरे जाएए आपको सभी प्रशना का एंस्वर याद हो जेगा और आपके सामने जब बोड की एकजाम में प्रशना सामने आएगा तरह आप उसका एंस्वर लगा लेंगे देखिए आपके सामने जो पहला नंबर का क्वेस्टन है कर निम्णलि कित मैं से कौन सा रंग उडासीन है तो सीथे देखिए हैपका उडासीन रंग के अंधरकत यहां पर प्राथमिक रंग होते हैं ठीक है काले रंग में कौन सा रंग मिलाने पर टिंट रंग का निर्माड होता है तो होता है सफेद होता है सभेद का विरोधी काला रग में यह सफेद रग मिलते हैं तो आपका क्टिंट रग मिलता है ठीके अगला देख ली प्रशन को आप देखते रहे तो यह फ्रेश्ट ठीक है आपको बस मुस्किल से 20 मिनट में सभी को एक बार देख लीजिए देखें नीला में यदि पीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा तो आपका हरा रंग बनेगा तो इसको आप लिखेंगे ना दिए सभी प्रेश्ट आपको याद हो जागा देखे 2023 के 2075 पूछा यार-डाबरू सब्सकिया ठीक है अगला प्राश्चन के कितने गुड होते हैं तो याद के तो एक्रिलिक रंग जो होता यह नहीं का लाता है इसे याद्रखेंगा जो एक्रीलिक रंगुत ग्णिंष रंग नहीं और प्रशन देखें हैं गरmin या उष्रक्रणंस रंग कितने होते हैं यहां पहले आपको बताते हुआ धाँ देखें लाल रंग आता है यह गर्म रंग के अंत्रगत आता है और गर्म रहां के तो टल चार है तेश्प्रमका सही जवब सीवडाप स़ी करेंस अगरा प्रसण देखिए कि प्राथ्मिक रंग कितने होते हैं तो को सबसे पहले इनता है कि प्राथ्मिक रंगों के यूदा है यहाद कर लिजिए हंडेर्ट परसंटेज के गारंटी देते हैंगे जो आपको लिख के बता हैं उसमें से 100% कल के बोड की एक्जाम में आपको दो तीन प्रसन जरूर देखने के लिए मिलेगा ठीक है यह आप देखे नारंगी रंग यह आपको प्राप्त करना है तो आपको लाल और पीला रंग आपस में और प्रम नारंगी रंग मिलता है तिसका सही ज़व вся हरे रंग का विरोधी रंग कौण से अगंवि riches का ला और ता सफेद का विरोधी रंग होता है हरा का बिरोधी रंग लाल होता है तीकर स्ब्सक्राइब को याद रखिआ अगला प्रश्ण देखिए 11 नंबर का नीम लिखित में से प्राथ्मिक रंग के याद करने का आपको ट्रिक बार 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 बता रहे हैं कि आप पा नीला पढ़ेंगे बार बार याद पा से पीला याद रहें नी से नीला और ला से लाल कभी नहीं भूलेगा जिंदगी में दिखे यहां पे सही आप डिवला प्राथ्मेंर इनुसार समंसार हरा का विरोधी रंग कुशनार का में और नीश्ट के डिदक का अनुसार मुख्य 273ol के रंग करदा लेकिन ओस्ट वाल्ड चक्र के अनुसार मुख्य रंगों की संग्या पूछेगा तो चार बताएगा तो इसका सही जवाब एवल आप्सन सही हो जागा अगला देखिए चोधा नंबर का कि नारंगी के समीपस्त कौन सा रंग है यानि कि नारंगी जो होता है उसके समीपस्त देखा प्रेश्ण का सही जवाब एवल लुफा अगा अगला देखिए प्रेश्ण 14 नंबर का की बाएगा रंग करें प्रेश्ण हरा जाएगा तो इस प्राश्ण जवाब एवल आप्सन सही हो जाएगा ठीके यह जिटने भी प्रषन बता रहें एक बर बस देख लीजिए ठीक ह आदर्स रंग कितने होते हैं तो आदर्स रंगों की संग का टूटल छह है तो इस प्रशन का सही ज़िए और डीवल आपसन सही हो जागा चित्र कला के कितने अंग माने जाते हैं तो इसको भी आप साथ में याद रखिए आपको 130 प्रशन कराने वाले हैं मुस्किल से आप 20-25 मिनट में 300-130 प्रशन आप एक बार सरसरी निगाह से देख सकते हैं और जितना 130 प्रशन करा रहा है इसी में से आपके क्वेस्चन आने वाले हैं ठीक है अगला कि कला शब्द किस भासा का है तो कला सब्द आपका संस्कृति भासा का है देखिए आपको ब पीला को आपस मिलाने से हरा रंग बनता है तो इस प्रशन का सही जवब एवल आपसन सही हो जाएगा जो इस स्टार्टिंग में आपको बताएं उसको एक जगर निकली जी सभी प्रशनों का इंस्वर आप आसानी से निकाल सकते हैं सफेद रंग का विरोधी रंग तो सफे आप से प्रशन आफ बाढ़ बाल फूछ रहा है कि नीला का विरोधी रंग क्या होता है पीला होता है और विरोधी प्रशन को जरूर याद रखी क governments का और से हमलने कि दूर निरिकसे वर्धव आपस में दोड़िता है तो इस प्रश्ण का सही जोब डी वल आपसन सही हो जाएगा कि लाल और सफेद को आपसे मिलाने से गुलाबी रंग का निर्माड़क होता है अगला देख लिजिए बैगनी रंग किन रंगों की मिस्रण से बनता है तो बैगनी रंग जो अभी इस टार्टिंग में होता है तो लाल का विरोधी रंग आप याद रखेगा हरा होता है तो इस प्रश्ण का सही जोब यह वल आपसन सही हो जागा यानि कि लाल का विरोधी हरा यहारा की विरोधी लाल होता है इस याद रखेगा प्रश्ण को ठीक है अगला देखिए किस नंबर की पैंसिल हलकी रेखाएं खीजती है यह देख लिए आपकी पेपर में बहुत पूछा गया है तो आप एक चीज़ कंसेप्ट में आ रखिए कि देखी किस पैंसिल से बनी गई रेखाएं हलकी होती है तो यह होता है आपका बीवला टू एच से यह प्रश्ण आपको कई बार करा चुके हैं अगला प्रश्ण देखिए जयामिती अले खन निर्माड रूता है जयामिती आले खन का जुल रेखन के जयामित तेटों से होगा प्रश्ण को याद रहेंगे जयामिती तत्त्त इए गांति इसका सहीुआफशन सही होजआईगा अगला बहून intervenal अले खना सब्सक्राइब थो जाएगा अगला प्रशन देखिए आप 28 नंबर का कि सुछ्म आलेखन को क्या करते हैं तो सुछ्म आलेखन को आपसा करते हैं तीनों का एक मिस्त्रड होता है सुच मालेखन क्या होता है अलंकारिक आलेखन प्राकृतिक आलेखन और जयामिती आलेखन तीनों का मिस्त्रड होता है अगला देखिए आलेखन में इकाईयों के पुर्णाविरत्ति होती है जब आलेखन में इकाईयों के पुर्णाविरत्ति होता है तो से क्या करते हैं तो ट्रेशिंग पैपर द्वारा इसको करते हैं कुणाइक क्यों करते हैं त्रेशलिक पैपर के द्वारा करते हैं इस future सही जवाब ये सिवला आप्शन सही हो जाएगा अगला देखिए अलेखन जुद्ध स्यामर्ग का प्रयोग किया तक श्वेत सियामरंगू काा प्रयोग किया जाता है जामिती आलेखन में श्वेत स्याम रंग का प्रियोक किया जाता है ठीक है देखे फ्रेंस आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए ठीक है और अपने दोस्तों के पास अधिक वीडियो को सेयर कर दीजिए अगला देखिए ठंडा रंग कौन सा है तो आप समिकर बार बर पताएं कि ठंडा रंग को है तो आप इसके अलावब नीला होता है दो रंग आप की है ठंडा रंग काहते है तो फ्रेंडा रंग कोई कि बदामी गुफा कहां पर है तो औरंगा बाद में है अगला देखिए प्राश्ण 34 नंबर का उस भूध पुर्व प्रधान मंत्री का नाम बताइए जो चित्रकार भी थे तो यह थे वह आपका वीपी सिंग इसको याद रखिएगा कि जो भूध पुर्व प्रधान मंत्री इसको याद रखिएगा द करा किस रणी में आता है चिट्र एचर जो होता है डिर्ष्य में आता है मतलब अब देख सकते हैं इस्ति से संबढ़ित होता है । अगरा देखिए आप अगला प्रश्ण जो है बोधिसत्त्व वज्र प्राड़ी चित्र किस सहली के अंत्रगत आता है तो यह होता है आपका अजन्ता के अंत्रगत इसका सही जवाब एवल आप्सन सही हो जाएगा अगरा देखिए वाट मैं पेपर का प्रियोग किस माध्यम में होता है तो देखिए वार्ट में पेपर का प्रियोग जो होता है जल माध्यम में होता है इसका सही जवाप एवल आपसन सही हो जागा अगला देखिए चित्र में गहरा रंग विशेश कर क्या दर्शाने के लिए होता है गहनत्यों को दिखाने के लिए होता है चित्र में तो यह मिला जाता है क्रिम संग्रा देखले प्रशन इस द्ल परक्तेजिा जाता है कि बढ़ा करेंगे तर् persons क्रियोग किया जाता है अगला देख लिख लिए पेस्टल रंग कोकि से बहरें का ओट करींगीर्य्हन ऐसे चित्र बनाएं तो प्रिष्ट भूमी जो हुए को बरेंगे फिर आगे वाले सभी फिर न 시청 और एकATHAN कर भूं रहेंगे गव मु हैं रहा जाता है कर लागिफिला रंगों का पर्योग करते समय पहले भड optimize आगे यह पर Ju सबस्था हम कि यह दो सबसे पहले भर देंगे उसपे उसको अदम चफना दीजिए आइसा एगला प्रशन देखी में 43 नंबर का ठीक है कorn getting 43 नंबर नेत्र तल से ऊपर का भाग कालाता है यह उपर का भाग प्रिष्ट भूमी कोलाता है इस प्रष्ण का सही जब प्रिश poreक है नेत्र तल से नीचे का भाग कालाता है तो अग्रभूमी कालाता है ने त्रितल से नीचे का भाग अग्रतल क्या करता अग्रतल देखे फ्रेंज बस इन सवालों को जिस प्रशनों को आपको पता रहे हैं बस इसको एक बार मुबाइल सामने रखे इन प्रशनों को सिर्फ एक बार देख प्रेशन प्रेशन हों सिर्फ आपको आपको आपस्ट होता है जल रंग अगे तरह पार दरशी शयों होता है इंगले उसको याद रखे सब्सक्राइब रहता है इसकी याद क्या क gobierno पर दरशी रंग होता है तक सही जहाd बीवल आपसन सही हो जागा कि जल रं एक पारदर्शी रंगंग समाँ इस्तति में आकास का रंग उपर क्यों रहता है खायशा रहता है आपका गहरा नीला इला रहता है कि समानी इस्थिति में आकास का रंग आपको राजू रहता है गहरा नीला रहता है अगला प्रशन देखिए निकट इस्थित पेड़ों में कौन सा रंग प्रमूकता भरा जाता है या भरा जाता है तो कौन सा साइप ग्रीन होता है कौन सा रंग साइप ग्रीन कलर भरा जाता प्राताकाल के समय वातावरण में किस अधिकता होती है तो वह होती है आपका पीला रंग की जब प्राताकाल पहाड़ी में कौन सा रंग प्रमुक्ता भरा जाता है दूर इस दिख पहाड़ी हो उसमें कौन सा कलर बरा जाएगा तो उसमें बरा जाता है कोबाल्ट बलु कौन सा रंग कोबाल्ट बलु रंग ठीक है आप याद रखिएगा इसको देगे सायमकाल के समय वातवर्ण में किस रंग की अधिकता होती जैसे सूबह के सामें आपका पीला रंगी होता है और शाम के समें जब सूरजर वह गता है उस समें देखेंगे आपका लाल इमा टाइप ज्यादा दिखा लाल रंग तो आको सीटर्विसाब करते समेहृइंगे प्राक्ति द्रिश्ट करते में शायं काल को दर्शाने के लिए कैसे रंगों का प्रेयोक किया जाता है तो तो दूदला रंग घेंट चेस। सायम काल के समय कि सुबा काल का देखाना है तो आपको चटकिला कलर और साम के समय को देखाना है तो कैसा कलर रहेगा आपका दूदला कलर रहेगा साम के समय दूदला और सुबा के समय चटकिला रंग होना चाहिए एक्ला देखिए वह अजहां धर्ती और आकास मिलते हुए पर्ती रहे देखते हैं उसे क्या करते हैं च्छितिज कहते हैं आपका अपार धर्शी होता है पहले नंबर प्याद रखिए पेस्टिल रंग जो होते किस प्रकार का होता है और अस्थाइक कलर होता है इसका सही जवाब बीवला अफसन सही हो जाएगा ठीक है अगला प्राशन आप देखिए प्राचीन भारती पद्दती के अनुसार मुख अथ्वा प्रारंभिक रंग कितने होते हैं तो एक को मुंख्य रंग पूछे प्रारंभिक रंग ने पूछे देब contrat लेकिर याच में रखियेगा और छैनल्य चक्रक जो प्रश्ण का सही जवाब डीवल आपसन सही हो जागा प्रात्मिक रंग आते हैं अगला प्रशन देखिए कि पीड़ पूदे कि फूल पत्तिओं कलियों प्रशन भष्थों को से बने आलेखन क्या काल आते हैं तोौत थे प्रॉबकोन सा प्रभाव डलता है तो हरा रंग जो होता है नित्रों पर ठंडल प्रभाव help कर्क्तों द्रेख Ouais हुआ जौतंते हैं जिसे सीफित सु और वह गलते है अग्यारते में दोतल कितने रंग होता है फद्समें तर साथ सब्सक्राइब कि अगला देखिए लाल रंग में कौन सा रंग मिलाएंगे तापको नारंगी रंग मिलेगा तो लाल और पीला आपका प्राथिमिक रंग होते हैं जबकि हरा और नारंगी ड्यूती रंग होते हैं अगला देखिए जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उप्यूक्त किया जाता है यह होता है वाट मैं कागज कौन सा कागज यहां पर सब्सक्राइब कर दियान रखिएगा जल रंग का चित्र बना इसमें नहीं आएगा इसके अलवा जैसे नीला हुआ नारंगी लाल हुआ इसमें सब आ जागे जैसे बॉयलेट इंडिगो ब्लू ग्रीन एलो आरेंग रेड यह सब आपका क्या हो जाते हैं कि आपके इंद्रदुनुस के रंग होते हैं कि इसमें नहीं पूचा है याद रख ठीक है अगला देखिए यहां पर मोनो कलर योजना किसे कहते हैं या मोनो क्रोम पूचता है देखिए मोनो कलर योजना किसे कहते हैं या मोनो क्रोम क्या होता है यह जो हता एक रंग योजन होता है एक रंग का योजन जो होगा आपका मोनो क्रोम होता है मोनो मतलब होता है आ इस तरह आप पढ़के याद रख सकते हैं अगला प्रशन देख लीजिए उच्तर परदेश में राज ललित कला अकादमी इसको जरूर याद रखिए गए वेरी वेरी इंपोर्टेंट प्रशन है फ्रेंस कि ललित कला एकादमी कहां पर है यह आपका लखनों में इस प्रशन कौन सा है तो देखिए आपको इस प्रशन तो कई बर बता चुके हैं ततश्ट रंगों की संख्या दो टोटल दो है जिसमें आपका आता है सफेद और काला यहां पर आपका क्यों सफेद दिया है तो इस प्रशन का सही जो आप एवलाफसन सही होगा ततश्ट रंग कौन सा है सफेद हैं मुखे रंग कौन सा है तो मुखे रंग में बता है अगले प्रशन देख ली-जिए आप कि नीमने में से कौन सा रंग गरम रंग आप सभी को बता चुके हैं कि लाल रंग जो हता है गरम रंग होता है अगर आप प्लशने आपए द्याण दीजे था तर नंबर का जब मनुस्य अपने वह को चित्र कड़ करते हैं को सी कला कहला थी है तो चित्र जाएगा, निर्ट को देखाना होगा और सधिकला और नाटक को देखाना होगा शिदा सिधा मतलग freedom को से एंगला प्लशन देखें चल्वेत्टर नमर का तताष्ट रंग कोन सा ये तभी बताएं की काला और सफेड जो होता एतफ़ रंग होता है टताष्ट रंगों की संक्य टोटल दू होते हैं इसका सही जो आप ये वल आपसंस सही वह जाएगा अगरा देखिए जिन रंगों में नीला रंग का प्रभाव पाय जाता है वह कौन पुक्ष्ण पारदरशी तो आपके प्रश्ण कई बर बता चुक्ए है तो आपके बर बता चुक्ए है यहाँ यानि की वाटर कलर करते हैं देखे इस प्रश्ण पर कई छात्रों का कंफ्यूजन था आप यहां पर देख सकते हैं आपको फिर से बता देते हैं कि जो टैल जल रंग होता है गूगल में खोजेंगे तो आपको तैल रंग मिलेगा यहां पर आपको किताब के अनुसार जो हैं जल रंग दिया है तो इसलिए बार बार जल रंग बता रहे थे अगला देखिए प्रश्ण आप 77 नंबर का फूल और कली के अंदर किस नंबर के ब्रश का प प्रश्ण देखिए छोटी जगह किले किस नंबर के ब्रश का प्रियोग करते हैं यानि छोटी जगह वहां पे आपको जासे रंग करना हें तो कौन से प्रश का प्रियwow करेंगे ज भशाइट देखिए चोटा है isol रखैए छोटा सी याद राखिए गा शोटी संख्या जैस लाल में मिलाते हैं कौन रंग बनेगा इसलिए प्रानम के लिख्वा के लाल रग्स को बनते हैं बिले यह जий अगल प्रश्ण आप सब Kelvin 2 को बता है अगला देखिए प्लिला रंग का होता ये प्रश्न आपको कई सब्सक्राइस हर रहा होता है कि रखेंगी संगती प्रकार क्यों होती हैं फ्लीला का विरोधी रंग का विरोधी bene प्रश्न के द्वारा सबसे ज़्यादा रेखा बनता है तो इस प्रश्न का संक्राइब लगा हुँआ दिए इसके द्वारा क्या होगा सबसे गहरा रेखा बनेगा लेकिन यहां पर फोर भी रहता आप आप सब लगाते तब तू भी नहीं लगाते तब फोर भी लगाती ठीक है अगला देखिए प्राश्चन कौन से बनाए गई रहा हलकी होती है यहां पर देखिए जब हलका पूछे तो यह लगाएगा जिसमें यह की संक्या सबसे अधीक होगा उसके द्वारा बनाया गए रहा सबसे ह बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रियोग करते हैं ठीक है अगला प्रसने देखिए जात के केंद्र को अलंकिरित करने के लिए कौन सा अलेखन उप्यूक्त होता है जब च्छत केंद्र होगा तो केंद्री आलेखन हो जागा इस प्रशन को याद रखिए कई बर यह प्रशन आपको कराए हैं अब या याद भी हो गए हो ठीक है बनावट की द्रिष्टी से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं और नीला जब आप उसे मिलाते हैं तो आपको कौन सा रख बनता है बैगनी रंग तीस प्रशन का सही जवाप सीवला हो जाएगा हरा रंग कौन सा है इसमें सहरा रंग आपको बता चुके हैं कि हरा रंग जो होता है आपका प्राथ्मिक रंग नहीं होगा देखिए यहां आपका हरा रंग क्या होगा तो आपको प्राथ्मिक रंग होता है देखिए इसके पहले यहां पर हरा रंग को द्यूति रंग बोले होंगे तो वहां पर आप सही कर लिजे हरा रंग जो होता है आपको प्राथ्मिक रंग जैसे नीला पीला और हरा ठीक है तो दोस्तों यहा आपकी चैनल रंग् or Hayood कि निला और शफेद आपका क्या बनाता है आस्मानि यह बनाता है यह जो zarf ded रंगों पर प्रभाव पाए जाता है कौनत रंग कहते हैं जिस फिलाल रंग का प्रभाव पाए जाएगा या नीला रंग का प्रभाव पाए जाएगा ठंडा रंग कालाता है ठीक है इस प्रकासवी प्रश्ण आपके पूछे जाते हैं ततर्ष्ट रंगों की संक्या दो होता है आपको काला और सफेद बताएं कि तर्ष्ट रंग कालाते हैं प्रिज्म की कौनसे प्रशन पूछे इंद दुनिस कितने रंग पाए जाते हैं तोorgas में कितने रंग है तिए को कि ठीक है कि Oh इस होट इन उसे ये श्य वाहर मताते चले आ रहे हैं कि तीन प्रारंपिग रंगों के चाट के अनुसर का है पीले रंग का विरोधी रंग यहां प्रिष्ट भूमी के लिए किस नंबर के प्रयोग करना चाहिए तो जो संक्या सबसे अधिक होगा उसी का प्रयोग यहां पर करना है तो अगला प्रसन देखिए आप जो किसी वस्तु के समस्त धरातल को सजाने के लिए बनाए जाते हैं का लाते हैं तो देखिए नीला पीला लाली प्राथमिक रंग के अंद्रे करते हैं जबकि नारंगी हो गया हरा हो यह प्राथमिक नधी द्यूतिया रंग के अंत्रगत आते हैं यहां फिरी प्रस न देखिए अगला कि आजन्ता की गुफाओं की रखेंग के प्रहाओं की यहां बहुत दिकाल के कार प्रषण के जो प्रशन के फौराओं को ॐ चैनल को आप चित्र काल नयुक्त कोि पता रहा है है एक बार बार kuba में करके प्रशन को देखके आप प्रेपर देने चले जाहे सबी प्रशन आप कर ना ठीक है ठीक है चित्रकला से संभंदित कौन से घ्रक्राइब है एक तो आप सभी की यह पता है कि जब दूर एक दूसरे को कहीं पर तिछेद नहीं करता तुस्सें समांतर रहा करते हैं देख़ें इहांपर दो चीधिर रहां आपसमें नवीर तीज़ सबसे महीन ब्रश निम्न में से कौन सा है तो सबसे महीन ब्रश आपका ये 6 नमबर का ब्रश है ठीक है अगला प्रसन देख लिजिए रेखा किसे कहते हैं देखें यहां पर सबसे महीन ब्रश कौन सा होगा थोड़ा से कानफ्यूजन आप इस प्रश्ण को देख लिएगा मेरे हिसाब से तो आपका एक नंबर का ब्रश होना चाहिए जो जितने आपकी संख्या में कम होगा उस वह ब्रश सबसे महीन होता है ठीक है और यहां पर सबसे महीन पूचा है तो इसके कर्डिंग तो भी वला होना यह होता प्येश्टल कलर ठीक है यह प्यों यह आप यहां पर ड्रंग नहीं होगा बिना ब्रशूज नहीं कबड़त, pentel कल रिर्श का सभी जरू आप संढ Mota रश होता है तो आपके सामने अगला अगला ॏ कि सुर्ड के समय सब्सक्राइश कृता है चिति जब होता है उस समय का सही जब डीवल आप संग सही आपका यहां पे दिखिए कौन से आकार आलेखन के लिए उप्यूकत नहीं है तो यह होता है आपका कोड कोड़ से कोई भी आपका आलेखन नहीं बनता है जबकि वर्ग बृत और तृभुज में आपके आलेखन बनते हैं यहां पर वर्ड का वर्थ क्या होता है तो वर्थ सिधा सिधा रंग होता है चित्रकला में वर्थ का मतलब होता है रंग ठीक है तो आप याद रखेगा रंग होता है अगला देखिए आपका कि वर्ष्ट वाल्ड संबंदी थे तो वर्ष्ट वाल्ड की टोटल संख्या आठ और वर्ष्ट वाल् यारी बहुत से रंग उसमें होते हैं ठीक है एक वरड़ी वरड़ी या बहुर वरड़ी ता बहुर वरड़ी आप से साही लगाईएगा ठीक है अगला प्राशन 112 नमबर का देख लीजिए निमने लिखित में से कौन सा ले आत्मक रेखा है तो सरल रेखा को क्या करते हैं ले चाहे चहत का केंदर हो गेंदरी आले खर प्रियोक रहते हैं ठीक है तिस पकात से प्रशनों को याद रखिएगा संगती में कितने प्रयों का प्रयोक करते हैं तो इक एक मतली होता है तो एक अक départ ऐसे आब IRA बता है चाहे नीला रहिया चाहे यह डालेगा ठंडा रंग या सीतल रंग प्रभाव डालता है इसके अलावा आपकी नेत्रों पर गर्म रंग पूछे तो आपका कौन सा होता लाल रंग याद रखिएगा ठीक है यहां पर अगले प्रश्णों को देखिए आप लाल और हरा रंग है यानि कि लाल रंग हुआ और हरा रंग तो लाल रंग और हरा रंग कैसा रंग होता है एक दूसरे के विरोधी रंग होते हैं इसका सही जो डीवल आपसन सही हो जागा लाल का विरोधी हरा या हरा के विरोधी लाल क्यों होता है देखिए लाल क्या होता है गर्म रंग होता है हरा क्यों हरा जो होता है ठं और नारंगी बैगनी निमने लिखित में से वर्विकड़ में कहां इस्थी थे हरा हुआ नारंगी हुआ और बैगनी यह तीनों जो होता दिवती रंग के अंत्रगत आते हैं इसका सही जो आप बीवला आपसन सही हो जाएगा अगला प्रशन देखिए क्या सरल रेखा लेयात बाती है अगला प्रशन देखिए 120 नंबर का कि सूरी की रश्मिया कितने रंगों में पाजाता है जो रश्मिया होती उसमें टोटल साथ रंग पाजाते हैं तो इस प्रशन का सही जो आप स्वीला आपसन सही हो जाएगा अगला प्रशन देखिए आप कि लाल और हरा रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है लाल को और हरा को आपको से मिलाएंगे तो पीला रंग बनता है लाल और हरा एक दुसरे के विरोधी रंग भी कालाते हैं अगला प्रशन देखिए रंग माध्य में सबसे अधिक पारदाशी रंग कौन सा होता है तो वाटर कलर यह बार बार देखे देखे बीच में कोई भी आपका अलेखन बनाया जाता है जिस से उसुंदर लगता सब्सक्रति देख देख लिख लीजी आप किन रंगों के मिस्रण से बनता है स्यर्टी रंग याद रखेएगे काला और सफेट से आपका सलेटी रंग बनता है इसका सही जो आप साही हो जाएगा अगला देखिये आप कपड़े पर रंग आई है तु कौँ साफ़वाधिक उपयुक्त होता है तो एक्रिक रंग तो इस तो होता है लाल नीला पिला होता है तो इस प्रश्ण का सही जो आप बीवला अप्सन सही हो जाएगा अगला प्रश्ण आप ध्यान से देखिए हैं आखों में जो प्रवीयत करता है तो आखा परवाव को और पुतली होता है इस आख में प्रभाव को कौन देखता है तो होता है ठीक है अगला पुतली अब देख लिए हैन कितने प्रकार को होते हैं तो याद रखेंगे कर रास्टा पूस्प कमल यहां पर आपको 130 प्रशन करा है 130 प्रश्न में आपकी एक धी पर्शन कल के पेपर में बाहर नहीं जाने वाला है ति इन सभी प्रश्णों को कम से कम समय में जादे question को कराएं आप इस वीडियो को एक दो बार देख लेते हैं तो सभी प्रश्ण आपके दिमाग में छप जाएगा तो friends आपको वीडियो कैसा लगा? आप comment box में जरूर बताएं और friends वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल पे नए है तो चलब को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को सेयर करें